Hi everyone, welcome back to Diksha's Education Hub. तो लास्ट टाइम हमने बोहर मॉडल शुरू कर दिया था, तो आज हम देखेंगे कि के एल एम एन जो हमने शेल्स देखी उनका क्या पर्पस है। तो अगर आपने लास्ट लेक्चर देखा है तो आपको ये इजीली समझ आ जाएगा। अगर पहले तो स्ट्रक्चर देखो, बीच में न्यूक्लियस था, ये फर्स्ट लेयर थी जिसको हमने के बोला था, अगली लेयर को हमने एल बोला था, उससे अगली वाली जो लेयर थी उसको हमने एम बोला था, देन उससे अगली जो लेयर थी उसको हमने एन बोला था। पर ये जो K L M N and so on, ये जो लेयर्स हैं इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कैसे करेंगे, तो उसके लिए फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर। और याद करो के के केस में एन बोला हमने वन, एल के केस में एन की वैल्यू बोली टू, एम के केस में बोली थ्री, एन के केस में बोली फोर, और ये ऐसे ही चलता जाएगा। तो मतलब अगर के के केस में मुझे इलेक्ट्रॉन्स के नंबर निकालने हैं तो कैसे निकालेंगे, टू और एन की वैल्यू वन, तो इसमें रहेंगे आपके कितने, वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, two into one is equal to two, मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स इसमें आते हैं। जो के शेल है आपकी इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स आपको मिलेंगे। वैसे ही हमने देखा एल, एल के लिए एन की वैल्यू डाल दो यहाँ पे टू और स्क्वायर, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, मतलब इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। वैसे आपने देखी एम, एम के केस में आपने क्या देखा, N is equal to three, तो टू अंदर लिखोगे जब, थ्री अंदर लिखोगे जब, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, तो आ जाएंगे आपके पास एटीन इलेक्ट्रॉन्स। वैसे आपने देखा एन, एन के केस में टू और फोर के अंदर वैल्यू और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स। वैसे अगर आगे होगी तो सिक्सटी फोर आ जाएगा एंड सो ऑन, ये चलता जाएगा केस। तो इलेक्ट्रॉन्स कैसे निकाले जाते हैं, इस तरह से निकाले जाते हैं। अब जैसे एटॉमिक नंबर ले लेते हैं, एटॉमिक नंबर टू ले लेते हैं, किसका होता है, हीलियम का होता है। अब हीलियम के केस में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब टू इलेक्ट्रॉन्स निकल के आएंगे, तो मतलब के शेल में कितने हैं, यहाँ पे आपको टू इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। हीलियम का स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, बीच में न्यूक्लियस और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे और यहाँ पे, कौन सी शेल है, के वाली है। वैसे अगर मैं लिथियम का एग्जाम्पल ले लूँ तो ये लिथियम का एटॉमिक नंबर रहता है थ्री, बीच में आ जाएगा न्यूक्लियस और बाहर वाली लेयर में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, कितने होने चाहिए थे, थ्री होने चाहिए थे। तो बाहर वाला जो शेल है आपकी एल वाली जो शेल है उसमें हमने देखा आठ इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो आपकी एल शेल में चला जाएगा। वैसे अगर एग्जांपल ले लें सोडियम का, सोडियम का एटॉमिक नंबर है इलेवन, तो बीच में आ गया न्यूक्लियस, बाहर वाली लेयर के वाली थी उसमें आ जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन्स, एल वाली में कितने आ जाएंगे, यहाँ पे दो हो चुके हैं तो आठ बोल रहे थे ना मैक्सिमम एल के केस में, तो यहाँ पे आठ इलेक्ट्रॉन आपको दिख जाएंगे, पर एक इलेक्ट्रॉन जो बच गया वो कहाँ पे आ जाएगा, वो आ जाएगा आपकी बाहर वाली शेल में, ठीक है। और ये जो बाहर वाली शेल का इलेक्ट्रॉन बचता है उसको हम बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, उसको हम क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट कि कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं इन इलेक्ट्रॉन्स की। अभी आपने देखा के एल एम एन, ठीक है, के के केस में हमने देखा दो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, एल के केस में हमने देखा आठ आए, एम में देखा अठारह आ गए, एन में देख लिया हमने कितने आ गए, बत्तीस इलेक्ट्रॉन्स आ गए। पर एक अब केस समझो, कैल्शियम का कितना होता है एटॉमिक नंबर ट्वेंटी रहता है। कैल्शियम की अगर बात करें तो बीस इलेक्ट्रॉन अब आपको एडजस्ट करवाने हैं, तो के में कितने आ जाएंगे, दो आ जाएंगे, राइट, क्योंकि दो मैक्सिमम आते हैं। एल में कितने आ जाएंगे, आठ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, तो कितना हो गया आपका अभी तक, दस इलेक्ट्रॉन्स यूज हो चुके हैं, कितने बचे, दस बचे। अब जो आपकी एम वाली लेयर होती है ना, एम वाली कितनी अकोमोडेट कर सकती है, ये अठारह अकोमोडेट कर सकती है, पर यहाँ पे अठारह की जगह ये क्या करेगी, अब इस चीज़ को देखना ध्यान से, ये बोलेगी कि मेरे पास भी सिर्फ आठ ही इलेक्ट्रॉन्स पकड़ाओ, आठ इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे आ गए, पर बाकी दो क्या करती है ये, बाकी जो है दो उनको बाहर वाली लेयर में भेज देती है, तो जो बाकी के दो बचे वो कहाँ चले जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, एन वाली में चले जाएंगे। अब ऐसा क्यों किया इसने, क्योंकि अगर आपने पीरियोडिक टेबल में सुना हो कि नोबेल गैसेज होती हैं लास्ट वाले में, और ये जो नोबेल गैसेज होती हैं ये होती हैं स्टेबल, और स्टेबल होने के साथ साथ कैसी होती हैं, इनर्ट, मतलब रिएक्ट नहीं करती, अनरिएक्टिव होती हैं। तो हर जो पीरियोडिक टेबल के अंदर हर एलिमेंट है, they want कि हम भी किसकी तरह हो जाएं, स्टेबल की तरह हो जाएं, नोबेल गैसेस की तरह हो जाएं। तो ये जो नोबेल गैसेस होती हैं इसके लिए एक ट्रिक है। क्या ट्रिक है, हेम ने अरेंज करके जीरो रन उड़ाए। उड़ाए वाला आप मिस कर सकते हो क्योंकि ये रेडियो एक्टिविटी वाला केस आ जाता है, उतना आपसे स्टेट एग्जाम्स में नहीं पूछते। तो हेम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है हीलियम को, ने रिप्रेजेंट कर रहा है नियॉन को, अरेंज रिप्रेजेंट कर रहा है आर्गॉन को, करके मतलब क्रिप्टॉन, जीरो मतलब जीनॉन और आर एन मतलब रेडॉन। अब हीलियम का एटॉमिक नंबर है दो, ठीक है। तो अब देखो लिथियम में हमने क्या देखा था, तीन था ना उसका एटॉमिक नंबर, तो वो क्या करता है, पहले दो इलेक्ट्रॉन तो नहीं निकल पाएंगे, ये बहुत टाइटली होते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में होते हैं, सेंटर की तरफ को होते हैं, पर जो बाहर वाला इलेक्ट्रॉन होता है वो थोड़ा लूजली पैक होता है, तो आप हीट वगैरह दोगे, प्रेशर वगैरह दोगे तो ये इलेक्ट्रॉन ईजिली रिमूव कर जाता है, और जैसे ही रिमूव करता है तो लिथियम के ऊपर आ जाता है प्लस साइन, मतलब कोई चीज़ रिमूव हुई है, और अगर रिमूव हुई है तो इसके अंदर टेंडेंसी है कि वो एक इलेक्ट्रॉन अभी ले भी सकता है। तो पॉजिटिव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, कोई चीज़ लूज हुई, और क्या लूज हुआ, इलेक्ट्रॉन लूज हुआ। तो इसने किसने अटेन कर लिया अब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का नंबर आ चुका है दो, तो इसने हीलियम की, देखो हीलियम की कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर ली, स्टेबल हो गया। वैसे ही नियॉन का आता है एटॉमिक नंबर दस, तो दस के आसपास के ले लेते हैं। सोडियम देखा अभी आपने ग्यारह, ग्यारह के केस में बीच में न्यूक्लियस आएगा, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, बाहर वाली में आठ इलेक्ट्रॉन्स आ गए, और कितने बचे बाहर वाली शेल में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने बचे, एक इलेक्ट्रॉन बचा। ये क्या करेगा, इसको रिमूव कर देगा, और कितने इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे अब, दस बच जाएंगे, तो मतलब किसकी अटेन कर ली कॉन्फ़िगरेशन, नियॉन। वैसे फ्लोरीन का आप देख सकते हो तो फ्लोरीन का नौ नंबर होता है, तो ये क्या करेगा, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन कम है नियॉन की अटेन करने के लिए, ये कहीं से खींच लेगा एक इलेक्ट्रॉन की, इसकी वैलेंसी पूरी हो जाए, और जब खींचेगा तो इसके पास इलेक्ट्रॉन का नंबर आ जाएगा दस।
पर जो पॉजिटिव चार्ज होता है जिसको हमने प्रोटॉन बोला, उसका नंबर कभी भी चेंज नहीं होता। तो हेंस वी कैन से कि जो हाइड्रोजन है उसका एटॉमिक नंबर वन बोला है ना, लिथियम है उसका एटॉमिक नंबर थ्री बोला है, हीलियम है उसका एटॉमिक नंबर हमने कितना बोला, दो बोला। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं प्रोटॉन को। प्रोटॉन के जितने नंबर होते हैं वही उसका एटॉमिक नंबर होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का नंबर तो चेंज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन जो है वो स्टेबिलिटी चाहता है, तो नोबेल गैसेस की तरह अपनी जो एकोमोडेशन है उसको ट्राई कर रहा है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका प्रोटॉन। अब इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट कैसे हुए डिफरेंट ऑर्बिट्स के अंदर, तो हमने फॉर्मूला देखा टू एन स्क्वायर वाला, जिसके तहत ये फिक्स हो जाते हैं। और जो मैक्सिमम नंबर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स के जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट अटेन कर सकती है वो होती है आठ, ठीक है, आठ। आठ क्यों बोला, क्योंकि अगली जो शेल थी वो खाली पड़ी हुई थी, तो ये इलेक्ट जो शेल्स होती हैं ये बोलती हैं कि हमें ऐसे ही वज़न हो रखा है, तो इससे अच्छा है कि आठ रख लेते हैं मिनिमम, और जो बाकी के हैं वो कहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं, अगली वाली शेल में शिफ्ट कर देते हैं। तो ये इसकी ड्रॉबैक भी रही मेथड की जो बोहर ने दिया था, क्या कि ये बार बार आप कैसे शिफ्ट करवाओगे, एम के बाद एन में जा रहा है, फिर आगे जाएंगे ओ में, तो ये तो शिफ्टिंग ही होती रह जाएगी। जब बड़ा साइज आएगा तब थोड़ी आप अठारह से बार बार शिफ्ट करोगे, बत्तीस आ जाएगा तब थोड़ी दोबारा से आठ रखोगे, तब तो भीड़ ही होती जाएगी बाकी की जो शेल्स बचेंगी। तो ये एक एक्सेप्शन भी थी इसकी, स्टेप वाइज तो है पर क्या है, बार बार शिफ्टिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन्स की, ताकि स्टेबिलिटी अटेन करने में ईजी रहे। जो आपकी कॉन्फ़िगरेशन देखी ना हमने नियॉन वगैरह की, जो नोबेल गैसेस हैं, वो स्टेबिलिटी अगर अटेन करनी है तो बार बार इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना पड़ रहा है, कहीं पे अटेन करना पड़ रहा है, तो उसके लिए बाद में एक और कॉन्फ़िगरेशन आई थी one S two, two S two ऐसे करके आई थी, उसको अभी देखेंगे। पर उससे पहले 1932 में चैडविक आते हैं। चैडविक ने डिस्कवरी करी किसकी, एक और सब एटॉमिक पार्टिकल है जिसका नाम है न्यूट्रॉन। अभी न्यूट्रॉन की बात ही नहीं करी थी, और न्यूट्रॉन कैसा होता है, जिसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है। पर अगर मास देखोगे तो वो लगभग कितना है, one point six into ten raise to power minus twenty seven K G, जो कि किसके आसपास है, वो प्रोटॉन के आसपास है। तो ये जो न्यूट्रॉन है और प्रोटॉन है, ये दोनों कहाँ पे बैठे होते हैं, ये न्यूक्लियस में बैठे होते हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए केमिस्ट्री के अंदर, फिजिक्स के अंदर कि ये जो न्यूक्लियस होता है इसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, या प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन होता है, या फिर इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन होता है, तो आपको पता होना चाहिए इसके अंदर पॉजिटिव वाला और साथ में न्यूट्रॉन होता है, ठीक है। न्यूट्रॉन को हम रिप्रेजेंट करेंगे एन से, और एक्सेप्ट हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के केस में ये न्यूट्रॉन नहीं मिलेगा आपको। क्यों नहीं मिलेगा वो तो अभी देखना है, पर अभी के लिए याद रखो इतना। उसके बाद वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या थे, तो सोडियम का वो जो एक इलेक्ट्रॉन बच रहा था ना जिसको वो रिमूव कर रहा था, that was the valence electron. तो इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट शेल के अंदर प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और जो लास्ट शेल की टेंडेंसी होती है to accommodate maximum electron that is eight, और उसको हम क्या बोलते हैं कि जो डेफिनेट कैपेसिटी होती है किसी भी शेल की उसको हम बोल देते हैं वैलेंसी। तो वो कैपेसिटी है कि बाहर वाली लेयर में कितने वो शेल, शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट कर सकते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन रखने की कैपेसिटी है, that capacity is known as valency.
उसके बाद वैलेंसी की अगर बात करें तो बोहर स्कीम के हिसाब से जो आउटर मोस्ट शेल होती है एटम की, वो कितने इलेक्ट्रॉन अचीव कर सकता है? एट इलेक्ट्रॉन, ताकि वो स्टेबल हो सके। अब कैसे करेगा? या तो इलेक्ट्रॉन को शेयर कर देगा, या तो लूज करेगा, या फिर गेन करेगा। लूज और गेन वाला तो देख लिया आपने। लूज में देखा हमने सोडियम का एग्जाम्पल, लिथियम का एग्जाम्पल। गेन में हमने देखा फ्लोरिन ने कहीं से अरेंज किया इलेक्ट्रॉन और बन गया था स्टेबल। तो इस, इन सभी चीज़ों को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं बॉन्डिंग, अबंधन बोलते हैं इन चीज़ों को। अब ये जो बॉन्डिंग है ये बहुत सारे तरह की हो सकती है। एक तो लूज और गेन बोल दिया हमने, राइट, लूज और गेन कर सकते हैं। और दूसरा क्या बोल दिया हमने, लूज और गेन की जगह पे दैट इज़ योर शेयरिंग। अब शेयरिंग कैसे होगी वो भी देखते हैं। देयरफॉर जो वैलेंसी होती है वो इलेक्ट्रॉन कितने लूज हुए, कितने शेयर हुए, कितने गेन हुए किसी भी पर्टिकुलर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करने के लिए, उसे हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोल देते हैं वैलेंसी। अब देखते हैं एटॉमिक नंबर क्या होता है, मास नंबर क्या होता है। तो एटॉमिक नंबर होता है कितने न्यूक्लियस के अंदर कितने प्रोटॉन्स प्रेजेंट हैं। तो ये जो एटॉमिक नंबर होता है आपका, that talks about only proton. ये किसके बारे में बात करता है? ये प्रोटॉन के बारे में बात करता है। एटॉमिक नंबर को हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं और atomic number is equal to the number of proton. तो मतलब प्रोटॉन का नंबर कभी भी चेंज नहीं होता, तभी तो हाइड्रोजन का हमेशा आप पढ़ोगे एटॉमिक नंबर एक है, लिथियम का हमेशा पढ़ोगे तीन है, हीलियम का हमेशा पढ़ोगे दो है, कार्बन का पढ़ोगे सिक्स है, ऑक्सीजन का पढ़ोगे आठ है, फ्लोरीन का पढ़ोगे नौ है, नाइट्रोजन का पढ़ोगे सात है और नियॉन का पढ़ोगे तो दस है। तो ये हमेशा फिक्स रहते हैं। क्यों? क्योंकि जो प्रोटॉन है उसका नंबर फिक्स रहता है। उसके अलावा जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हमने देख लिया कि वो तो चेंज हो रहे थे, तो वो क्या है, वो आपके एटॉमिक नंबर को नहीं रिप्रेजेंट करता। कौन रिप्रेजेंट करता है एटॉमिक नंबर को? तो प्रोटॉन रिप्रेजेंट करता है। स्टेट एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। डिनोशन क्या रहती है, किस चीज़ से आप रिप्रेजेंट करते हो एटॉमिक नंबर को? तो जी से रिप्रेजेंट करते हो, जेड से रिप्रेजेंट करते हो। और जितने भी एलिमेंट के अंदर आपके एटम्स मिलेंगे आपको, उनका सेम ही एटॉमिक नंबर रहेगा, that is G, that is Z. और जो प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन है, इनको हमने बोला कि ये न्यूक्लियस में प्रेजेंट है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन के ऊपर नो चार्ज, पर इनको हम न्यूक्लियॉन्स भी बोल देते हैं इकट्ठे, इनको और क्या बोल देते हैं, न्यूक्लियॉन्स भी बोल देते हैं। देयरफॉर जो मास होगा एटम का वो कहाँ पे लाई करता है, ज़्यादातर वो करता है आपके न्यूक्लियस के अंदर, क्योंकि दोनों का मास है, इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा था दोनों का मास, और अगर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का मास जो है वो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा होगा तो उस केस में क्या होगा, मास जो होता है वो सेंटर में लाई कर रहा है, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ पे इकट्ठे हो रखे हैं, न्यूक्लियस वाले पॉइंट पे। एग्जाम्पल देख लो, अब जो कार्बन है उसका एटॉमिक नंबर होता है ना छः, पर प्रोटॉन भी इसमें छः ही होते हैं, तो इसका एटॉमिक जो मास नंबर है वो आ जाता है लगभग बारह के आसपास, क्योंकि इसके पास छः प्रोटॉन है, छः न्यूट्रॉन है, तो वो क्या रिप्रेजेंट करे, सॉरी जो मास नंबर है आपका वो कैसे रिप्रेजेंट होगा, आपके छः प्रोटॉन और छः न्यूट्रॉन की वजह से, तो बारह आ जाता है। वैसे अगर बात करें एल्यूमिनियम की, तो एल्यूमिनियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना रहता है, थर्टीन रहता है, पर उसके केस में थर्टीन प्रोटॉन आते हैं और फोर्टीन न्यूट्रॉन आते हैं। तो यहाँ पे देखो अब डबल नहीं हुआ, वैसे तो थर्टीन प्लस थर्टीन ट्वेंटी सिक्स आना चाहिए था, पर इसके पास न्यूट्रॉन चौदह होते हैं, तो उस वजह से जो एटॉमिक मास है इसका वो चेंज कर जाता है।
स्टार्टिंग में आप देखोगे एटॉमिक मास जो है वो जनरली डबल ही आएगा, पर आगे जा आगे जैसे आप चलना शुरू करोगे वहाँ पे डबल नहीं आएगा, वैल्यू डबल से या तो कम होगी या तो फिर ज़्यादा होगी। और फिर जब तो आप एफ सीरीज़ में लास्ट वाले ये जो आपके रेयर अर्थ एलिमेंट्स वगैरह होते हैं, इनको जब आप देखोगे तो इनके केस में तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। मास नंबर को आप रिप्रेजेंट करते हो ए से, और ये जो है फर्दर कैसे आप लिखते हो, तो जैसे हीलियम की अगर बात करें तो उसका एटॉमिक नंबर है टू और मास नंबर है फोर, डबल है लगभग, क्योंकि इसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं। एटॉमिक नंबर अकेला प्रोटॉन होता है और जो आपके चार होते हैं ये मास नंबर होता है, और मास नंबर क्या रहता है आपका, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन रहता है। तो इसमें दो ही प्रोटॉन है और दो ही न्यूट्रॉन है, ठीक है। हर एलिमेंट का ये वेरी करता है, किसी में आपको ज़्यादा प्रोटॉन मिलेंगे, ज़्यादा न्यूट्रॉन मिलेंगे, किसी में कम मिलेंगे, वो चलता रहता है। पर जित प्रोटॉन जो होता है अकेला वो क्या रिप्रेजेंट करता है आपका, एटॉमिक नंबर रिप्रेजेंट करता है। तो जो लिखने का तरीका होता है इनको आप पीरियोडिक टेबल में देखते हो तो हमेशा आपका जो एटॉमिक नंबर है वो बॉटम में लिखा जाता है और जो एटॉमिक मास है वो ऊपर लिखा जाता है, या फिर जिसको मास नंबर भी बोलते हैं, ठीक है। ये हीलियम है, यहाँ पे एटॉमिक नंबर आ गया, यहाँ पे एटॉमिक मास आ जाएगा। तो जो मास नंबर है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों को, और जो हीलियम है वो रिप्रेजेंट कर रहा है प्रोटॉन को ही अकेला, सिर्फ प्रोटॉन, ठीक है। इलेक्ट्रॉन तो केमिकल प्रॉपर्टी डिसाइड करेगा, इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे आगे पीछे चलते रहेंगे, वैसे तो प्रोटॉन के बराबर होते हैं पर ये निकल सकते हैं शेल से, ठीक है। और इनका वजन कम है इस वजह से उड़ रहे हैं, ऑर्बिट्स के अंदर उड़ रहे हैं, डिस्क्रीट ऑर्बिट्स के अंदर उड़ रहे हैं। और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन आपको बिल्कुल बीच में मिलेगा। तो वो जो रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट किया था उस टाइम तो बस इतना पता था कि पॉजिटिव चार्ज है बीच में, पर जो डिफ्लेक्शन हुई थी वो इसी वजह से हुई थी क्योंकि ये बीच में जो है वो थिक मास है और यहाँ पे जो रेज हैं वो आगे जाने के बजाय पीछे हट जा रही हैं। और बाद में हमने देखा कि अच्छा ऑर्बिट्स हैं, तो अगर ऑर्बिट्स हैं तो उस केस में ऑर्बिट के बीच में गैप पड़ा हुआ है और ये जो गैप है इसके थ्रू जितनी भी रेज आएंगी वो आगे पास कर जाएंगी, ठीक है। तो आपने लिखने का तरीका हमेशा याद रखना है कि पैरों में लिखते हैं एटॉमिक नंबर जो कि फिक्स रहता है, और जो मास नंबर होता है वो भी फिक्स रहता है, पर किससे कैलकुलेट करते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। मास नंबर हमेशा ऊपर आएगा। अब देखेंगे मॉलिक्यूलर मास के बारे में, पर देखेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर। अभी के लिए इतना ही। If you like the video do like and share as well as subscribe the channel. Till then bye bye, take care, thank you and have a nice day. Keep studying, keep watching.